So hey guys what is up my name is Ritik तो आज अपन क्या करने वाले भाई साब आज मेरे पास वो वाला गेम है जो शायद आपने पक्का वजपन में खेला ही होगा क्यों नहीं खेला होगा पक्का खेला होगा और उस गेम का नाम है बिजनिस अब आप सोच रहे हैं यह कौन सा गेम आ गया बिजनिस शायद आप उसको नाम से नहीं जानते हो पर शकल से पक्का जानते होगे और वो गेम है ये So guys आज अपन लेके आ हैं बिजनिस अपनी पुरानी आदो को ताज़ा करने के लिए और खोल के देखते हैं भाई साब आखिर इसमें आता क्या क्या था So let's go और करते इसको ओपन जैसा कि आप देख सकते हैं यह है पूरा पैक बिजनिस वाला डबा और अब इसको हम open करेंगे और खोल दिया है इसको और यह निकला है इसका map जिसके जरीये हमको अब यह खेलना पड़ेगा तो जिसमें हम देख सकते हैं कि इसमें ये है स्टार्ट लाइन एक सेकंड ये है स्टार्ट लाइन और इसके बाद से जैसे कि आप देख सकते हो इस सारे स्टेट्स आजाते हैं इसमें जिसको हम बाई करते हैं ये जिसमें ये देख सकते हैं इन सब की प्राइज लिखी हुई है पर हमारे पैसे का है देखते हैं पैसे का आप सो गाईज यह रहा मेन माल जो आता है खेलने के लिए और यह हैं वह काड जो जो टिकेट बाइं करने के काम आते हैं तो गाएस जैसा कि यह तो शाइद कुछ और ही है देखते हैं जिसमें एक आया है पहला चेननाई चेननाई का 7000 रुपए प्राइज है जैसे कि आप देख सकते हैं तो इसमें भी ये प्राइज सेम ही होगा बहुत दिन हो गए मेरे को खेले हुए पर मैंने आज देखा था और भाई साब ये है इसका पैसा तो जैसा कि गाईज अब हम देखेंगे 7000 रुपए का था चेननाई और ये रहा चेननाई गाईज बिलकुल 7000 रुपए चेननाई के मैच हो रहे हैं तो मतलब यह जो cards है यह हम इन पैसों की बदले जो की पैसे हैं इनके बदले हम खरीदते हैं तो इसमें guys हम देखते हैं कौन-कौन से हैं तो पहला है 10,000 रुपय का यह note है प्लास्टिक का बहुत छोटा note है एक है इसमें 1,000 रुपय का और guys इसमें एक है 5,000 रुपय का भी है भाई साब note और यह है 500 रुपय का note और यह है 100 रुपय का note और guys शायद इसमें गोटिया दी हुई हैं जैसे कि आप देख सकते हैं यह गोटिया है और यह गोटिया है I think जब हम इन घरों को बाई करते हैं तो यह इन पर रखने के काम आती हैं समझे रहे हो तो जैसे कि मैंने इन गोटियों को इस पर रखा तो यह घर मेरा हो गया यह है guys dice जो use आता है खेलने के तो guys अगर आप सभी को हमारी वीडियो अच्छी लगे तो please channel को like और subscribe करना बिलकुल भी ना भूले so thank you so much